हेलो गाइस कैसे हैं आप से भी लोग स्वागत है आपका डाक स्पिरिट की एपिसोड नमबर 393 में तो चलिए इसके एक्स्पिनेशन को स्टार्ट करते हैं तो जैसे कि हमना लाग अपसोड में देखा था हमारे जो यूई ट्यान में रहता है बहुत जादा पावर्स को रिल सैमली नमे को यहाँ पर भेजा और इस लाइक बनाया है कि मैं यहां तक खड़ा हूं और यहाँ पर इस कॉम्पेडीशन के लास्ट पर खड़ाँ तो मैं यहाँ पर हार कैसे माल सकता हूं इस बंदे को आज मैं अपने टूस्ट को रिलीस करता है और श्ट्राइग इसकाई ड्राइगन टैप पर कुछ बन जाता है जो कि एक तरह गर ड्राइगन ही रहता है और वह लिंवेंग को चारो तरफ से लपेट लेता है पूरी तरह से कि लिंवेंग कहाता है तुम तो अच्छे खासे जीने अलसो मैंने सोच आनी तो और एक्सपेक्ट नहीं गया था बर फिर कि लिए तुमने आपे ड्राइगन के च्छे से निकाल दी जिससे पता चलता है कि हाँ तुम्हारे पाउस बीस एनरजी तो है पर मेरे को हराने के लिए इतनी एनरजी काफी नहीं और लिंवेंग आपने पाम को रेडी कर रहा होता है और कि वह पाम मारने वाला हुता है रह इसे लिंवेंग भार बार पर उसे पाम मारता तो वह ड्राइगन वहां पर डिसपेर होता है जब वह ड्राइगन वहां पर डिसपेर होता है तो यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यहां बंदे नहीं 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 बंद है इसने यहां पर उसकी ड्र जिसको मैं एक ही बारे मसल सकता हूँ पर मैं भी तो देखो आगर तुम्हारे पास और कौन कौन से चीज़े हैं को दिखा हो अपनी टूस चंद दिखा हो मैं इससे तो फायर नहीं करने वाला अगर तुम इतने ही कर सकते होते हैं बहुत जदा काम है इतनी एनरजी के साथ खूछब को ताबित करना होगा कि योही फैमली वाली कितने चाह्ता हूं मैं करा होगा तो मेरे बहुत तो मैं दिखाता हं कि मीरी फैमली कितिे पा Müller फेमली तो यही तो कुछ भी नहीं होता लां एक इससके तो तो कुछ ख्राऊ है पर कुछ वह होता है सिंगल आटेक्या क जिसको कुछ भी नहीं हुआ होता है जबकि यूई ट्यान केंग यूई केंग यूई केंग्शन में आपे सोच रहे होते हैं कि आखिर ये बंदा है कौन ये मेरे ग्रेंड सन को इसतना भुरी तरीके से पीटा और यहाँ पे उसके ड्रैगन तक को डिस्ट्रॉय कर दी आतका है कि इसको सब्वसे पाइफुल टेखनीक को भी इसने आसानी से माँ देदी कि उनके पसीने सुझेत रहे होते हैं और वह वह कह रहे होते हैं कि यूई टीन में को यकेंगे से हरा जकते है यह बंदा हारने वाले वह लेंगें की बात करे होते हैं देखने से ही पता चल रहा है कि उनको पूरी तरह सी यकीन नहीं है कि यूई ट्यानमेंगी जीतेगा, जबकि फिर यूई किंग शन चलाते हुए कहते हैं, ग्रेंड सन बेटा, तुम्हें यहाँ पर ऐसे हार नहीं माननी चाहिए, और देखो तुम्हें आपे अपने पूरी करो, पूरी जी जान से लड़ो, मतलब नहीं कि तुम हार तो यहां पर तुम्हें कि लैंट भिए नहीं हार ने से बेंगे कोई मतलब नहीं बनता, मतलब कि यहां पर तुम्हें फहार बीजा लेट कि तुम्हार जाई वयृत त्स महां आनिका थी, भी तॉम्हें , लिदीik चाहिए अगर तुम लगे कि तुम इससे आगे नहीं कर सकते और तुम बिल्कुल भी अपने आपको पोश्मत करना यूई टी आनमिंग जो होता है वो यहां पर थोड़ा सा आसता है फिर यहां पर कहता है कि भला मैं इस बंदे के सामने कैसे हार मान सकता हूं मेरे फादर को भ बहुत जदा पावर्स को रिलियस करके जब लिन फैंग की बड़ी सी शील्ड टैप की बैल रहती है तो वह उसके उपर हमला करता है तो वहां पर क्रैक आना चालो हो जाते है यानि यूई टी आनमिंग ने इस पर पूरी जान लगा के पंच लगाया होता है और वहां पर क् सब्सक्राम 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 ठाइब करता क्यों सब्सक्राइं वह रहती है वह फिकी बार पर बेंगा जकी यहां धोट्य बहुत नहीं और हाँ हाँ आज मैं भी एक क्मेंट करूंगा तो पूछूंगा कि लाएक कितने ड्रेग Conference है तो देखते हैं लाएक करना मेरेक्ट पर यहाँ पे लिन्फंगेंग हमारा यूई-टियांविंग से कहता है कि यूई-टियां Excuse अगर तुम्हें लगता है कि यतनी पावर के सात तो में यहां पर यह बंद कर देना चाहिए औरымान लेनी चाहिए लेखे क्षेड़ भलता है का fit swap नागते हैं लेखे मिंग के ल मिंग बंदा। और उसको पूरे दरह दो यह मरता एक हमला करता है यूछि कोशिश पर याँ पर इ wardi तो तो च describe me तो यहांद में तो मेरे हमले को यहां पर ब्लॉक कर सकता है नहीं तु अब बहुत ज़्यादा कमजोर एक चीटी समान है पता है जूयू फैमिली का तू जूयू किंग्डम से तू यूयू फैमिली का ग्रेंट सन है किसी बड़ी फैमिली के ग्रेंट सन को यहां पर पिटते हुए पहली बार देख रहा हुँ मुझे तो बहुत मज़ा रहा है क्योंकि लिंफैंग उसे बहुत ज़्यादा स्टांग है जबकि जो हमारी यूई ट्यान मिंग के ग्रेंट फार ग्रेंट वो कहते हैं आखिर इस बंदी की प्रॉब्लम क्या है हमारे साथ ऐसा क्यों कर रहा है और भला यूई ट्यान मिंग को उसने इतना जादा जखमी क्यों कर दि होर्ष और तुम्हारे ग्रेंट संग को इतना ज़खमी क्यों किया है तो असले में मैं इसकी वज़ा है तुमुनियग यूई टिक से मिला भीनी हो आज तक लिनफंग कहता है अच्छा, तो मैं तो मैं तुम्हें ही याद दिलाता हूँ और वसे शयाए तुम्हें अच्छा लग रहा होगा, कि मैं तुम्हारे ग्रैंटसन को ऐसे ट्रीट कर रहा हूँ, फिर लिनफंग यहाँ पर अपने रिवील करने वाला होता है, यानि कि अपने सच्चाई को किया लिन फैंग लिन फैंग है यानी रिया लिन फैंग और वो यहां पर अपना परदाफाश करने वाला है और सब को बताने वाला है कि असमें वही लिन फैंग है लिन फैंग ने एक मास्क पहना हुआ था पर वह यहां पर मास्क को भी हटाने वाला और वह कहता है किंग शान से किंग शान तुमको याद ही होगा तुम्हारी डॉटर मेरे फादर और साथ ही नहीं दोनों का बेटा और फिर वह यहां पर किंग शान को ग्रेंडपा कह देता है और कहता है ग्रेंडपा क्या आपको याद आया तब कि यहां पर सारे देखने वाले लोग कहते हैं यहां पर चल किया रहा यह बन्दा इतना फारफुल है कि नाम लियन वैंग है और किसी जानता है न कुρά को प्रेटरिएज नाम की रियाज इस नाम गतृत बहुंद समझे है कि असलजा में लिनविटम का बन्दा और को वो दुन baba को करने वाला है और सब को यहाँ पे सच्छा ही बताने वाला है तो वो देखें याँ नेक्स्ट एपसोड में क्या क्या होता है तो मिलते हैं गल्यूडे में साथिन और पीस गुडबाई और हाँ मैं कमेंट करूँ तो मेरे कमेंट पर लाइक कर दिना मेरे को अच्छा लगता है जब मेरे कमेंट पर लाइक आते हैं तो मिलते हैं गल्यूडे में बाई